Hey guys welcome to Tech Program Mind. तो आज की वीडियो फिर से हम एक और job का देखने वाले हैं जो कि टीसीएस की तरफ से आ रही है। तो टीसीएस ने आपको अगेन मौका दिया हुआ है टीसीएस में job करने का और निंजा प्रोफाइल के लिए, डिजिटल प्रोफाइल के लिए, क्योंकि टीसीएस का एक कॉन्टेस्ट हो रहा है जिसका नाम है TCS Hackquest season 6, जिसके लिए आप सभी एलिजिबल होते हो। एग्जाम क्लियर करते हो कंपनी का, इंटरव्यू क्लियर करते हो कंपनी का, आपको मौका मिलने वाला है डिजिटल प्रोफाइल के लिए job करने का, निंजा प्रोफाइल के लिए job करने का, जो कि डिपेंड करने वाला आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर। तो नो डाउट काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल में कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है, क्या एग्जाम का पैटर्न होने वाला है, सब कुछ हम देखने वाले डिटेल में। एंड इसके अलावा सेकंड अपडेट और है जो Xiaomi की तरफ से आ रही है। तो Xiaomi company भी हायरिंग कर दी है एंड इसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। आपने ग्रेजुएशन में कुछ भी कराओ, किसी बैच के स्टूडेंट हो, आपको job चाहिए, ये job के लिए होने वाली है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, मिस मत करिएगा। एंड इन सभी के अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है, आप अप्लाई कर सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन में और भी कंपनियों के लिंक मिलेंगे, आपने उनके अप्लाई नहीं करा उनके अप्लाई करिएगा, अभी भी काफी एक्टिव है। नव बात करें टीसीएस के बारे में, तो जैसे कि मैंने आपको बताया टीसीएस का कॉन्टेस्ट हो रहा है जिसका नाम है हैकक्वेस्ट सीजन 6। एंड जिसको नहीं पता इस कॉन्टेस्ट के बारे में एक्चुअल में है क्या, तो उसको बता दूं कि टीसीएस का एक कॉन्टेस्ट है जो कि 2016 में स्टार्ट हुआ था। बेसिकली प्रोग्राम लॉन्च किया गया था हैकिंग एक्टिविटी को रोकने के लिए। आपको पता ही होगा जो हैकर है काफी डेटा लीक करते हैं, तो उसी को रोकने के लिए टीसीएस की टीम है उन्होंने कॉन्टेस्ट लॉन्च करा हुआ है जो कि बेस्ड होता है हैकिंग के ऊपर, साइबर सिक्योरिटी के ऊपर, नेटवर्किंग के ऊपर। तो जिस भी कैंडिडेट का इंटरेस्ट है वो उसके लिए अप्लाई कर सकता है। एंड अप्लाई करने के बाद अगर टेस्ट क्लियर करते हो, इंटरव्यू क्लियर करते हो, तो आपको मौका मिलता है टीसीएस में job करने का। एंड इसके लिए आपको ट्रेनिंग भी मिलती है इनकी तरफ से पहले, लाइक आपको जावा में मिल सकता है, पाइथन में मिल सकता है, साइबर सिक्योरिटी में मिल सकती है। एंड इनके पास मल्टीपल डोमेन्स है जिसके ऊपर आपको ट्रेनिंग मिलने वाली है। एंड आप सभी को ऑलरेडी इन सभी की नॉलेज है, तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी आपके job के टाइम पर, इंटरव्यू के टाइम पर। आपको सर्टिफिकेट करा हुआ है, ट्रेनिंग करा हुआ है, तो आपको प्लस पॉइंट होने वाला है इसके लिए। तो ये छोटा सा इंट्रो था TCS Hackquest के बारे में। तो बात करें इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आप सभी 21 बैच के स्टूडेंट हो, 22 बैच के स्टूडेंट हो, आप एलिजिबल होने वाले हो। एंड इसके अलावा आपने ग्रेजुएशन में बी बी टेक करा हुआ है, एम ई एम टेक करा हुआ है, बी सी बी एस सी करा हुआ है, एम सी एम एस सी करा हुआ है, आप एलिजिबल होने वाले हो, अप्लाई कर सकते हो। काफी स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे बी एस सी के लिए job चाहिए, बी सी के लिए job चाहिए, तो आज की वीडियो आप एलिजिबल होने वाले अप्लाई कर सकते हो। एंड इसके अलावा कंपनी ने मार्क्स का क्राइटेरिया मेंशन करा हुआ है, आप सभी का एटलीस्ट 60% मार्क्स होने चाहिए आपके टेंथ में, आपके ट्वेल्थ में, आपने ग्रेजुएशन करा हुआ है, पोस्ट ग्रेजुएशन करा हुआ है, 60% मार्क्स है तो आप एलिजिबल होने वाले हो। एंड आप सभी की कोई बैकलॉग नहीं होनी चाहिए at the time of selection procedure, backlog है क्लियर कर लेना, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं होने वाले, इन्होंने क्लियरली मेंशन करा हुआ है। एंड इसके अलावा नेक्स्ट मेन पॉइंट, आप सभी अप्लाई करने वाले हो इसके लिए, तो आप सभी का जो सी टी नंबर है, डी टी नंबर है, जनरेट होना चाहिए। मीन्स आपने पहले कभी अप्लाई करा हुआ टीसीएस के लिए नेक्स्ट पोर्टल पर, तो आपका जो डी टी नंबर होगा ऑलरेडी जनरेट होगा, आपको उसको यूज करना पड़ेगा अप्लाई करने के टाइम पर। एंड आपने कभी अप्लाई नहीं करा हुआ है नेक्स्ट पोर्टल पर, तो आपको अप्लाई करना पड़ेगा पहले। अप्लाई करने के बाद डी टी नंबर जनरेट करना पड़ेगा, उसके बाद फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। जब भी आप फॉर्म फिलअप करोगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नंबर डालने के लिए, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको फिलअप करना ही पड़ेगा। तो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थी, I hope आपको समझ में आ गया होगा। न बात करें इसके बेनिफिट्स के बारे में, तो मैं आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, आप सभी एग्जाम क्लियर करते हो, इसका इंटरव्यू क्लियर करते हो कंपनी का, तो आपको मौका मिलने वाला है निंजा प्रोफाइल के लिए job करने का, डिजिटल प्रोफाइल के लिए job करने का।
एंड इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। एंड इसके अलावा आपको प्राइस भी मिलने वाला है अप टू फाइव लाख तक का। अगर आप सब इस कॉन्टेस्ट को क्लियर करते हो तो आपको प्राइस भी मिलने वाला है। जो भी आपका job का रोल होगा वो डिसाइड होने वाला है आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर। जैसी भी आपकी परफॉर्मेंस होगी उसी के बेस आपको ऑफर मिलने वाला है, चाहे वो निंजा प्रोफाइल का हो, डिजिटल प्रोफाइल के लिए हो। तो आपकी परफॉर्मेंस है काफ़ी मैटर करने वाली है इस कॉन्टेस्ट में। मैंने आपको पहले क्लियर कर दिया है। ना बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए एक अपडेट और है मेरे पास जो Xiaomi की तरफ से आ रही है। तो Xiaomi कंपनी अभी हायरिंग कर दी है फैशन एक्सपीरियंस को, एंड इसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। आप डिग्री में कुछ भी कराओ, किसी बैच के स्टूडेंट हो, आपको job चाहिए, ये जो आपके लिए होने वाली है। एंड कंपनी अभी हायरिंग कर दी है टू डिफरेंट रोल के लिए, जो कि फर्स्ट है बैकएंड डेवलपर का, सेकंड है एनालिस्ट का। तो जो भी आपकी स्किल्स होने वाली है, इंटरेस्ट होने वाला है, उसके अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हो। एंड एग्जाम क्लियर करते हो कंपनी का, आपको job मिलने वाली कंपनी में। एंड कंपनी अभी हायरिंग कर दी है Relevel के प्लेटफॉर्म के थ्रू, एंड इस प्लेटफॉर्म से कंपनी बल्क में हायरिंग करती है। आपको सिर्फ अप्लाई करना है, एंड अप्लाई करने के बाद आप सभी एटलीस्ट सेवन हंड्रेड मार्क्स को करते हो अपने एग्जाम में, तो आपको मौका मिलने वाला है मल्टीपल कंपनी में इंटरव्यू देने का Relevel के थ्रू। एंड काफी स्टूडेंट एग्जाम भी निकाला हुआ है इनका। एग्जाम्पल के लिए एक कैंडिडेट है जिसका नाम है श्रेयांश, इसने एग्जाम निकाला हुआ बैकएंड डेवलपर का Relevel के प्लेटफॉर्म पर, एंड इसको ऑफर मिला हुआ है विंग फाई कंपनी की तरफ से। तो आप भी अप्लाई कर सकते हो इसी तरह, एग्जाम क्लियर करते हो कंपनी का, आपको भी मौका मिलेगा मल्टीपल कंपनी में इंटरव्यू देने का। एंड आपको इंटरव्यू क्लियर करते हो कंपनी का, आपको job मिलने वाली कंपनी में। एंड इसके लिए आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हो, आपको एक रुपया पे करने की जरूरत नहीं है किसी के लिए भी। आपको अप्लाई करना है, अप्लाई करने के बाद टेस्ट क्लियर करते हो, आपको job मिलने वाली कंपनी में। एंड इन्होंने सब कुछ मेंशन करा हुआ है आपके एग्जाम के पैटर्न के बारे में, सिलेबस के बारे में, एक बार चेकआउट करेगा अप्लाई करने से पहले। अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा बुक योर फीस वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद लॉगिन करेगा, एग्जाम शेड्यूल करेगा जब भी आपको देना है, एंड लास्ट में आपको job मिलने वाली कंपनी में, तो चेकआउट करेगा। ना बात करें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आप सभी का टोटल टू राउंड होने वाले हैं। फर्स्ट राउंड में क्वेश्चन आने वाले हैं कैच द फ्लैग टाइप के, एंड आपको नहीं पता कैच द फ्लैग क्या होता है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है ऑलरेडी, आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, जो कि TCS Hackquest का ही है। तो इसका लिंक भी आपको मिलने वाला है डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट करिएगा। मैंने इसमें बताया हुआ डिटेल में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, तो एक बार चेकआउट करिएगा इसको भी। एंड आप सभी फर्स्ट राउंड क्लियर करते हो तो आपको मौका मिलेगा सेकंड राउंड देने का, जो कि इंटरव्यू होने वाला है, जो कि वर्चुअली होगा। सेकंड राउंड क्लियर करने के बाद आपको job मिलने वाली है कंपनी में निंजा प्रोफाइल के लिए, डिजिटल प्रोफाइल के लिए, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो आपका सिलेक्शन का प्रोसीजर था, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ना बात करें अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली एक फॉर्म मिलने वाला है कुछ टाइप का, डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करिएगा, लिंक पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलेगा, आपको सिंपली फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। बेसिक फॉर्म है, पहले आपको फिलअप करना पड़ेगा आपका डी नंबर, देन उसके बाद आपका नेम, ईमेल डालेगा, पासवर्ड डालेगा, कंफर्म करेगा, देन चेक बॉक्स सेलेक्ट करेगा, रजिस्टर पर क्लिक करेगा, आपको अप्लाई हो जाएगा। एंड अप्लाई करने के बाद थोड़ा वेट करेगा, आप सभी के बाद मेल आएगा कंपनी से टेस्ट करेगा, टेस्ट क्लियर करोगे, इंटरव्यू देने का मौका मिलेगा, एंड लास्ट में आपको job मिलने वाली कंपनी में। तो चेकआउट करेगा, अप्लाई करेगा, काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो आई होप आपको सबको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा फिर भी कोई डाउट होता है आप लोग मुझसे पूछ सकते हो नीचे कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम पर, मैं आप सभी की हेल्प कर दूंगा। तो चेकआउट करिएगा, अप्लाई करिएगा। तो आज की वीडियो इतना ही, वीडियो पसंद है लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.